पूरी फैमिली को पता था कि हाँ भाई ये फौज में तो नहीं जाएगा, ये डॉक्टर बन जाएगा और डॉक्टर भी अगर इसको बनना है तो फौज वाला डॉक्टर बनवा देंगे। फिर क्या हुआ कि गवर्नमेंट एग्जाम तो मेरे साथ में जो चल रहे थे प्रिपरेशन उतनी ढंग से हुई नहीं, क्योंकि एक डर था कि यार नहीं क्लियर हुआ तो क्या, नहीं क्लियर हुआ तो क्या, what next.
हम्म।
शुरुआत में तो मेरे को लगा कि भैया मेरे से नहीं होगा, क्योंकि पाइथन से शुरुआत हुई थी वहाँ मेरी।
अच्छा, तो आप हमें सैलरी रेंज बता सकते हैं कि एक फ्रेशर अगर एंटर करना चाहता है तो उसकी सैलरीज कहाँ से स्टार्ट हो सकती हैं और कितनी हो सकती हैं फॉर फ्रेशर? रिसेशन है एंड बहुत लोगों को लगता है कि यार जॉब्स है ही नहीं, बहुत लोग इसी चक्कर में गिव अप भी कर देते हैं। तो आपका उनसे क्या कहना है, मतलब अभी भी क्या Data Science, data analyst की रोल्स ओपन है?
पेरेंट्स तो आप पे प्रेशर डालेंगे ही, सोसाइटी तो आप पे प्रेशर डालेगी ही, बट वो काम है ना सोसाइटी का। अब आप लोगों से उनके काम छीन लेंगे तो फिर अच्छी बात नहीं है ना। आप उनको उनका काम करने दीजिए, आप अपना काम कीजिए।
सो, uh, क्या आपको rejections फेस करने पड़े because of that gap जो पाँच साल का लगभग आपका गैप है?
यूट्यूब में देखा तो लाइक इतना रिसोर्सेज फैला हुआ था कि मेरे को समझ ही नहीं आया कि करूँ तो कहाँ से करूँ। मैंने फिर गिव अप कर दिया।
हाय एवरीवन, तो यार आज मेरे साथ Aman है जिनकी स्टोरी बहुत इंस्पायरिंग है। पाँच साल का Career Gap है, 2015 में ग्रेजुएशन करी थी, उसके बाद गवर्नमेंट जॉब की तैयारी में लग गए थे, लेकिन क्रैक नहीं हो पा रही थी। साथ में ट्यूशंस पढ़ाई and finally he is a data analyst in a very good company with a very good package. तो यार पूरी स्टोरी जानेंगे। He is also from a defence background, I am also from a defence background, तो हम लोग काफ़ी रिलेट भी कर पाएंगे एक दूसरे से। और इसी के साथ साथ हम लोग एक roadmap डिस्कस करेंगे, एक क्रिस्प छोटा सा road map for those who want to get into this field. ठीक है, ये एक बहुत ही अच्छा फील्ड है जिसमें आपको बहुत ज़्यादा कोडिंग की ज़रूरत नहीं है। जिन लोगों को डर लगता है ना कि यार हमारा कोडिंग का बैकग्राउंड नहीं है, Aman का भी कोडिंग का बैकग्राउंड नहीं था, he was from mechanical. तो चलिए Aman से पूछते हैं उनकी स्टोरी, और वीडियो में आगे बढ़ने से पहले लाइक ज़रूर कर देना, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर देना, और let us enjoy the podcast. Hi Aman, how are you?
Hi Fraz, good morning, I am good. आप कैसे हो?
मैं भी बिल्कुल बढ़िया हूँ। तो Aman, आप ना हमें अपने बैकग्राउंड के बारे में थोड़ा सा बताइए।
हाय व्यूअर्स, मैं Aman वर्मा उत्तर प्रदेश लखनऊ से हूँ और करेंटली मैं एक data analyst हूँ क्लाउड फोर सी में हैदराबाद में। और मैंने 2015 में अपनी ग्रेजुएशन कंप्लीट की थी मैकेनिकल ब्रांच से। फिर बीच में एक साल गवर्नमेंट जॉब की प्रिपरेशन करने लग गया और उसके साथ ही साथ मैं थोड़ा ट्यूशन भी पढ़ाने लग गया ताकि एक साइड इनकम बनी रहे। और फिर 2016 में मैंने अपना एम बी ए फाइनेंस कंप्लीट किया जो कि 2018 में कंप्लीट हुआ और 2018 तक मैं ट्यूशन ही पढ़ाता रहा। तो इस बीच मुझे लगा Career Gap आ गया तो अब क्या किया जाए, प्रेशर बनने लग गया। और फिर बाद में जब मेरे को Data Science के बारे में पता चला तो फिर मैंने जब काफ़ी रिसर्च की और फिर जब कोर्स कंप्लीट किया तो आज मैं data analyst हूँ आपके सामने।
तो यार देखो, आपका भी बैकग्राउंड डिफेंस से है, मेरा भी बैकग्राउंड डिफेंस से है, तो हमारे फादर्स का क्या होता है ना कि वो लोग हमें, वो चाहते हैं कि हम लोग भी डिफेंस ज्वाइन करें।
ओह ग्रेट।
तो आपके ऊपर ऐसा कुछ मतलब उन्होंने प्रेशर डाला था कि यार जाओ जाके ज्वाइन करो, सेना ज्वाइन करो जाके?
प्रेशर तो नहीं था Fraz. हुआ क्या था इलेवन ट्वेल्थ की बात थी और मैं बायोलॉजी में बहुत स्ट्रांग था।
हम्म।
तो मेरे ट्वेल्थ बोर्ड में भी सिर्फ बायोलॉजी एक ऐसा सब्जेक्ट था जिसमें 95 प्लस मार्क्स हैं।
हाँ।
तो पूरी फैमिली को पता था कि हाँ भाई ये फौज में तो नहीं जाएगा, ये डॉक्टर बन जाएगा और डॉक्टर भी अगर इसको बनना है तो फौज वाला डॉक्टर बनवा देंगे। तो उस हिसाब से मेंटालिटी हो गई थी।
अच्छा।
तो एनडीए का उतना चाव नहीं था, दोस्तों ने एनडीए का फॉर्म भरा, मैंने भी भर दिया, ठीक है चलो घूम के आ जाते, नहीं क्लियर हुआ तो क्या हुआ, पहली बार घर से बाहर जा रहे थे, तो वो मेंटालिटी थी।
हम्म।
तो उस समय उतना वो डाई हार्ड फैन नहीं था मैं डिफेंस का, ये था कि हाँ डॉक्टर बनना है। बट फिर बाद में जब गवर्नमेंट एग्जाम्स आए ऑल ओवर इंडिया वाला ए I P M T, और वो क्लियर हुआ नहीं, पहला स्टेज क्लियर हुआ, मेंस क्लियर हुआ नहीं, तो फादर ने तो सीधा बोल दिया देख हम तेरे को प्राइवेट वाला डॉक्टर नहीं बना पाएंगे, उतना अफोर्ड नहीं कर सकते हम इस, आ, इस टाइम पे, क्योंकि मेरी एक छोटी बहन भी है, उसकी भी स्टडीज़ देखनी है और मिडिल क्लास फैमिली में और भी बहुत सारी ज़रूरतें होती हैं।
हाँ।
तो फिर हाँ, तो फिर मैंने फिर ए I triple का एग्ज़ाम दिया, वो क्रैक किया और फिर इंजीनियरिंग ले ली, क्योंकि मेरे किसी सीनियर ने मेरे को ये बोला था कि जो तू अभी नहीं कर पाया ग्रेजुएशन के बाद, जब तेरा ग्रेजुएशन कंप्लीट हो जाएगा तो ग्रेजुएशन के बेसिस पे बहुत सारी एसएसबी आती है, तो उस टाइम पे भी एक चांस है तेरे को फौज में ऑफिसर बनने का।
सही बात है।
तो वो चीज़ मेरे माइंड में स्टक हो गई।
यस यस
तो बस वही एक मोटिवेशन थी जिसने चार साल मेरे को एकदम कहते हैं ना अंदर से आग जलाई रखी कि हाँ भाई अच्छे परसेंटेज लाने, एसएसबी आएगी जाएंगे। बट फिर जब कंप्लीट हुआ, एसएसबी कॉल आने लग गए, तो मैं इतना ओवर कॉन्फिडेंट हो गया कि ठीक है परसेंटेज अच्छे ले आए हैं, एसएसबी भी क्रैक हो ही जाएगी। बट वो एक अलग ही कहते हैं ना कप ऑफ टी थी।
करेक्ट।
तो सारे अटेम्प्ट दिए हुए नहीं अनफॉर्चुनेटली, बट उस जर्नी ने काफ़ी कुछ सिखा दिया मुझे।
हाँ, I can totally relate with you because मेरा भी कुछ ऐसी जर्नी रही है। मैंने भी देखो एनडीए के लिए ट्राई किया था, पापा ने उस टाइम पे बोला था कि यार जाओ एनडीए के लिए ट्राई करो। उसके बाद जब मेरी ग्रेजुएशन हुई तो हमारी जो टेक्निकल एंट्रीज होती है मैंने उसके लिए भी ट्राई किया। I even went for to Visakhapatnam for naval selection board. So काफ़ी सिमिलर काइंड ऑफ जर्नी रही है और बहुत ही मज़ा भी आता है यार, मतलब when you go for SSB, yes, so it's a it's a totally different game. तो आपको ये सब करते करते, जैसे आपने बताया काफ़ी करियर, काफ़ी लंबा Career Gap भी था, तो आपको अचानक से data analyst के बारे में कैसे पता चला, इस रोल के बारे में?
हाँ, तो Fraz हुआ क्या था ना, 2018 में फादर की पोस्टिंग नई जगह पे आ गई थी, तो हम तमिलनाडु से केरला शिफ्ट हो गए।
हाँ।
और नई जगह पे आप जाओ तो कम से कम आपको आधा साल एक साल तो लग ही जाता है जगह को जानने में।
बिल्कुल। हम्म।
तो वही हुआ, जब मैं नई जगह गया तो ये था दिमाग में कि यार ट्यूशन पढ़ाऊंगा तो कैसे पढ़ाऊंगा और पढ़ानी भी चाहिए या नहीं, ये दो चीज़ें कॉन्फ्लिक्ट कर रही थी मेरे दिमाग में। और ऊपर से फादर ने भी बोल दिया कि देख दिन पर दिन एज बढ़ रही है, तू उसको भी ध्यान में रख, क्योंकि एक बार एज चलेगी तो फिर तेरे को प्राइवेट में भी कोई नहीं लेगा।
अच्छा।
तो ये एक डर भी मेरे दिमाग में डाल दिया गया।
हाँ।
तो उसकी वजह से फिर क्या हुआ कि गवर्नमेंट एग्जाम तो मेरे साथ में जो चल रहे थे प्रिपरेशन उतनी ढंग से हुई नहीं, क्योंकि एक डर था कि यार नहीं क्लियर हुआ तो क्या, नहीं क्लियर हुआ तो क्या, what next.
हम्म हम्म।
और उसी बीच फिर हम जानते हैं 2019 में कोविड आ गया, पूरी दुनिया ही रुक गई।
हाँ।
तो फिर थोड़ा टाइम मिल गया सोचने का कि ठीक है अभी फ्रीज पे है, देखते हैं क्या कर सकते हैं। तो इसी बीच क्या हुआ, मैं अपने एक दोस्त से मिला, मेरी बिल्डिंग में रहता था, हम साथ में बैठते थे, अब लॉकडाउन में कहाँ ही जाएंगे। तो इसी बीच बीच में बात हुई, वो कंप्यूटर बैकग्राउंड का था, मैं मैकेनिकल का था।
हम्म।
तो उसने मेरे को बताया कि Data Science करके एक फील्ड होती है, तू क्यों नहीं वो ट्राई करता।
अच्छा।
तो मैंने तो उसके मुंह पे ही मना कर दिया। मैंने कहा भाई तू क्या बोल रहा है, तू कंप्यूटर वाला है, मैं मैकेनिकल वाला हूँ, कैसे होगा, तू समझ रहा है हम गाड़ी वाड़ी बनाते हैं, तुम कंप्यूटर बनाते हो, तुम तो अलग ही बात कर रहे हो यार।
सही बात है।
फिर लेकिन फिर कहते हैं ना कि जब आपकी किस्मत में कुछ चीज़ लिखी होती है तो बार बार चीज़ें स्ट्राइक करती हैं।
हाँ।
तो वही कुछ हुआ मेरे साथ भी। फिर मैंने सोचा कि यार दोस्त बोल रहा है तो ऐसे तो नहीं बोल रहा होगा, कुछ सोच के ही बोल रहा होगा, तो चलो देखते हैं क्या है।
हम्म।
फिर मैं थोड़ा अंदर घुसा, यूट्यूब में देखा तो लाइक इतना रिसोर्सेस फैला हुआ था कि मेरे को समझ ही नहीं आया कि करूँ तो कहाँ से करूँ।
हम्म।
मैंने फिर गिव अप कर दिया।
अच्छा।
मैंने कहा भाई अपने से नहीं होगा, अपना गवर्नमेंट जॉब ही होगा, उसी से इतने साल तैयारी की है, मेहनत खराब नहीं होगी, कहीं ना कहीं मिल ही जाएगी।
अच्छा अच्छा, तो मतलब कंटिन्यूअसली आप उस टाइम पे गवर्नमेंट जॉब की तैयारी करते जा रहे थे, है ना?
बिल्कुल बिल्कुल, बस वही वही चल रहा था मेरे लिए, और तो कुछ चल ही नहीं रहा था।
गॉट it. अच्छा, किस किस चीज़ की तैयारी कर रहे थे एक बार जल्दी से बता सकते हैं हमें?
हाँ, आप कोई एग्जाम बोलिए इंडिया का, यूपीएससी सिविल्स को छोड़ के मैंने वो सारे एग्जाम दिए हैं। आप बैंक बोलिए, आप एसएससी बोलिए, आप आरआरबी बोलिए, आरआरसी बोलिए, आप जितने गवर्नमेंट एग्जाम बोल सकते हैं मैंने सब दिए, एलआईसी से लेके हर चीज़।
अच्छा, तो वो जो सिनेरियो था ना, जब आप कह रहे थे कि दुनिया एकदम सी रुक सी गई थी, है ना, ऑफर्स नहीं आ रहे थे, प- पूरा पेंडेमिक का टाइम चल रहा था, उस तरीके की जो सिचुएशन है ना वो अभी भी अराइज हो गई है, मतलब रिसेशन है एंड बहुत लोगों को लगता है कि यार जॉब्स है ही नहीं, बहुत लोग इसी चक्कर में गिव अप भी कर देते हैं।
बिल्कुल।
तो आपका उनसे क्या कहना है, मतलब अभी भी क्या Data Science, data analyst की रोल्स ओपन है, क्या जॉब्स मिल रही हैं अभी फ्रेशर्स के लिए?
हाँ, इस बात को मैं थोड़ा लाइक कहते हैं ना बिना चीनी लगाए मक्खन लगाए मैं बताना चाहूँगा कि ठीक है सिचुएशन थोड़ी ख़राब है, लेकिन सिचुएशन ख़राब कब नहीं होती है।
हम्म।
आप अच्छे टाइम में भी देख लीजिए, अगर आपका माइंड माइंड स्पेस ख़राब है तो आप चीज़ों में नेगेटिविटी ढूंढ ही लेंगे।
बिल्कुल।
तो मैं बस यही कहूँगा कि हाँ थोड़ा सा स्लो डाउन है, जॉब्स अभी भी हैं, लेकिन अभी ज़्यादातर वो लोग एक्सपीरियंस को प्रेफर कर रहे हैं, क्योंकि वो नहीं चाहते कि कंपनी लॉस में हो।
हाँ।
एक एक्सपीरियंस बंदा आएगा, वो अपने एक्सपीरियंस से ज़्यादा अच्छे से काम कर पाएगा, उनको फ्रेशर्स पे उतना भरोसा नहीं है, ऐसा मेरा मानना है।
करेक्ट।
लेकिन फ्रेशर्स के लिए भी जॉब्स निकल रही है, ऐसी बात नहीं है। तो जो वो लोग भी हमें देख रहे हैं, मैं उनको बस यही कहूँगा कि भरोसा रखिए अपने आप पे, अपनी मेहनत पे, अपनी स्किल्स पे, आप चलते रहिए। जिस दिन ये ग्लोबल सिचुएशन खत्म होगी, चीज़ें एकदम से खुलेंगी और तब आपके पास टाइम नहीं रहेगा प्रिपेयर करने का, तो इसलिए आप अभी से प्रिपेयर कीजिए।
सही बात है, सही बात है। मेरी भी ये एडवाइस रहती है सभी से कि अभी आपके पास टाइम है प्रिपेयर करने के लिए, अपने आप को, अपने आप को अपस्किल करो और जैसी ओपनिंग्स होंगी फिर आप फुल पावर जाकर के इंटरव्यू दो बढ़िया से।
बिल्कुल बिल्कुल
यस। अच्छा Aman, यहाँ पर ना एक रोड मैप भी दे देते हैं हम उन लोगों को जो कि नॉन टेक बैकग्राउंड से, because आप नॉन टेक, सॉरी आप टेक बैकग्राउंड से थे बट आप नॉन आईटी बैकग्राउंड से थे, तो एक नॉन आईटी बैकग्राउंड और एक आईटी बैकग्राउंड वालों के लिए एक रोड मैप दे देते हैं हम लोग यहाँ पर।
बिल्कुल। हाँ जी बिल्कुल Fraz. तो देखिए जो भी हमको देख रहे हैं वो आपको खुद ही पता होगा, आप नॉन आईटी हैं, आईटी हैं। तो मैं शुरुआत करता हूँ नॉन आईटी वालों से, क्योंकि मैं खुद ही नॉन आईटी वालों का हूँ, तो मैं आपका दुख दर्द समझ सकता हूँ।
हम्म।
तो आप शुरुआत कीजिए एक्सेल से, क्योंकि सबसे ईजी चीज़ है। और कहते भी हैं, साइकोलॉजी ये कहती है कि जब आप ईजी चीज़ से स्टार्ट करते हैं तो आपकी चाह बढ़ जाती है किसी चीज़ के लिए।
हाँ।
तो आप एक्सेल से शुरुआत कीजिए, उस पर थोड़ा वर्क कीजिए, बहुत सारे कोर्सेस हैं यूट्यूब पे आपको मिल जाएंगे समझने के लिए, स्टार्ट करने के लिए। एक्सेल के बाद आप मूव ऑन कीजिए एसक्यूएल पे। एसक्यूएल को आप जितने अच्छे से कर लेंगे उतना आपके लिए बेनिफिट है, इंडस्ट्री में आपको काम आएगा। इसके बाद आप जाइए, जब आपकी ये दोनों चीज़ हो गई तब आप पाइथन पे शुरू कीजिए, स्टार्ट कीजिए, और पाइथन के साथ साथ आप स्टैटिस्टिक्स पढ़ना शुरू कीजिए। जब पाइथन के साथ साथ आपकी स्टैटिस्टिक्स कंप्लीट हो जाए तब आप मशीन लर्निंग की तरफ बढ़िए। मशीन लर्निंग जब आप बेसिक्स चार पांच उसके कॉन्सेप्ट्स होते हैं जो मेजरली ज़्यादातर यूज़ किए जाते हैं, नहीं तो है तो वो पूरा एक ओशन ही, उतना सीखने के बाद आप एक तरह से तैयार हैं। इसके बाद आपको जो जो इंटरेस्ट आ रहा है वो एक्स्ट्रा स्किल्स आप ऐड कर सकते हैं। लाइक आप आ, ये आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस सीख सकते हैं, आप क्लाउड सीख सकते हैं। मेरा तो यही एडवाइस रहेगा कि आप थोड़ा सा क्लाउड सीख कर ही जाएँ तो आपको एक्स्ट्रा एज मिल जाएगा। अब आते हैं आईटी वालों की तरफ। अब क्योंकि आप आईटी बैकग्राउंड से हैं, आपको स्कूल में ये चीज़ें पढ़ा दी गई होंगी, तो मेरा ये सजेशन रहेगा कि आप पाइथन से शुरुआत कीजिए और उसको जितना एक्स्ट्रा लेवल तक आप लेके जा सकते हैं लेके जाइए, क्योंकि वो पूरी तरह से एक क्वेश्चन है। और जितना अच्छे से आपको आएगा उतना आपके चांसेस बढ़ जाएंगे अलग अलग रोल्स में जाने के लिए, क्योंकि आप अपने आप को रेस्ट्रिक्ट नहीं करेंगे data analyst के लिए। आपकी पाइथन बहुत अच्छी है, आप कोडिंग साइड जा सकते हैं, आप सॉफ्टवेयर इंजीनियर बन सकते हैं, बैक एंड इंजीनियर बन सकते हैं, बहुत सारी चीज़ें आपके लिए। इसके बाद आप एक्सेल और एसक्यूएल को साथ में चलाइए और इसके बाद आप डेटा विजुअलाइजेशन टूल भी ऐड कर लीजिए। और नॉन आईटी वालों को भी मैं मिस कर गया, आप भी डेटा विजुअलाइजेशन टूल सीख कर जाइए, क्योंकि ये आपको एक एज देगा जब आप डायरेक्ट क्लाइंट से कॉन्वर्जेशन करेंगे, क्योंकि क्लाइंट को कंप्यूटर की भाषा समझ में नहीं आती है, उसको सीधा चाहिए कि ठीक है भाई ये मेरे कंपनी में हो रहा है, तुम मेरे को बताओ विजुअल फॉर्म में कि मेरे को क्या करना चाहिए।
हाँ।
तो उसके लिए आपको एक डेटा विजुअलाइजेशन टूल सीखना पड़ेगा, या तो आप टैबलू सीख लीजिए या तो पावर बीआई, दोनों करंटली इंडस्ट्री में टॉप पे चल रहे हैं। और इसके बाद आईटी वाले आप भी मशीन लर्निंग अच्छे से सीख लीजिए, कोडिंग कर लीजिए, दो तीन प्रोजेक्ट बना लीजिए उसके ऊपर, और उसके बाद आप फाइनली क्लाउड की तरफ मूव ऑन कर सकते हैं।
ठीक।
ए डब्ल्यू एस, अज्योर, नहीं तो google, इन तीनों में से कोई एक आप सीख लीजिए, आप गुड टू गो हैं, दैट्स इट. तो ये मेरा roadmap रहेगा दोनों के लिए।
ऑसम ऑसम, ठीक है। यहाँ पर ना हम लोग थोड़ी सी मोटिवेशन भी दे देते हैं। आप मुझे, आपने काफ़ी सारी कंपनीज एक्सप्लोर करी होंगी और आपको इस फील्ड के बारे में अच्छे से नॉलेज भी है, तो आप हमें सैलरी रेंज बता सकते हैं कि एक फ्रेशर अगर एंटर करना चाहता है तो उसकी सैलरीज कहाँ से स्टार्ट हो सकती हैं और कितनी हो सकती हैं फॉर फ्रेशर?
जी बिल्कुल, देखिए ये क्वेश्चन थोड़ा सब्जेक्टिव भी हो सकता है क्योंकि कंपनी टू कंपनी भी वेरी करता है।
हम्म।
आ, बहुत बड़ी कंपनी है और अगर उसका उतना टर्नओवर नहीं हो रहा है तो भी वो आपको कम सैलरी रेंज ऑफर करेगी, और अगर एक स्टार्टअप है बहुत अच्छा परफॉर्म कर रही है तो आपको हाई सैलरी ऑफर करेगी। तो it can be anything, but on an average हम लेके चलते हैं। अगर आप फ्रेशर हो, आपकी ये बेसिक स्किल्स है जो मैंने आपको बताई हैं, और आप नॉन आईटी बैकग्राउंड से आ रहे हो तो आप फाइव एल पी ए से स्टार्ट मान के चलिए। आप बहुत कम भी होगा तो चार से स्टार्ट मान के चलिए, and it can go up to fifteen L P A, twenty L P A also.
नाइस,
वो, वो डिपेंड करता है आप कितने अच्छे से इंटरव्यूअर को समझा सकते हैं कि आपकी डिमांड क्या है सैलरी को लेकर, ठीक है, आप कितना नेगोशिएट कर सकते हैं।
बिल्कुल,
तो ये एक एवरेज रेंज है इंडिया में। बाहर जाएंगे आपकी किस्मत है तो वो तो एक अलग ही लेवल पे सैलरी मिलेगी आपको, बट इसमें सैलरी रेंज बहुत अच्छी है। सबसे अच्छी बात ये है इस फील्ड की।
नाइस नाइस, बहुत बढ़िया। अच्छा, कोई अगर तैयारी करना चाहता है to be a data analyst तो उसको कितना टाइम लगेगा?
देखिए, ऑन एन एवरेज छः महीना कहते हैं, बट वो आपको स्किल्स को मास्टर करते करते आपको सात से आठ महीना लग जाते हैं, आप कंसिस्टेंटली डेली अगर दो से तीन घंटा देते हैं तो। तो मेरा यही कहना रहेगा कि आप अपने दिमाग में एक साल ऑन पेपर लेके चलिए।
ओके।
आप एक साल से पहले ही मास्टर हो जाएंगे, बट फिर भी to be on safer side आप एक साल लेके चलिए। तो उस हिसाब से आप अपनी लाइफ को प्लान कीजिए कि आपको कहाँ रुकना है, कहाँ नहीं रुकना है।
और ये काफ़ी हद तक उस पर भी डिपेंड करता है कि कौन कित, कितने अच्छे से अपना टाइम मैनेज कर पा रहा है, रिवीजन्स कौन कितने अच्छे से कर रहा है, कौन कितना कंसिस्टेंट है। जो आपने बताया ना छः महीने से लेकर आठ महीने, this is actually a very good time अगर आप कंसिस्टेंट हैं, दिन में तीन चार घंटे आराम से दे रहे हैं रेगुलरली विदाउट टेकिंग ब्रेक्स, तो this this time is sufficient and you can prepare well within this time. So अभी आपकी तैयारी पे आते हैं, तो आपने अपनी तैयारी कैसे स्टार्ट करी, आपने कौन सी कौन सी चीज़ें करी हैं?
हाँ, तो Fraz, मैंने जैसे कि पहले ही बताया यूट्यूब में सब कुछ स्कैटर्ड था, तो मेरे को समझ ही नहीं आ रहा था कि करूँ तो करूँ कहाँ, तो मैंने गिव अप ही कर दिया था एक तरीके से।
हाँ। हाँ हाँ।
लेकिन फिर बाद में मैंने ओडिन स्कूल के बारे में सुना, यूट्यूब पे सर्च किया, फिर उनसे कांटेक्ट किया और काफ़ी डरते डरते उसमें एडमिशन लिया, क्योंकि मेरे लिए तो वर्चुअल चीज़ एकदम नई सी थी।
हाँ।
तो फिर वहाँ एडमिशन लिया और शुरुआत में तो मेरे को लगा कि भैया मेरे से नहीं होगा, क्योंकि पाइथन से शुरुआत हुई थी वहाँ मेरी।
अच्छा।
और वो तो आप फिर ऐसे समझो कि बस फौज में आपका पहला दिन है और आपको सीधा एलओसी पे पोस्ट दे दिया है और बस दुश्मन के सामने गोली खाने के लिए।
समझ गया।
तो वो बस भगवान का नाम लेते लेते गाड़ी चली आगे, ठीक है।
हम्म।
फैकल्टीज़ बहुत अच्छे थे, उन्होंने हेल्प करी, डाउट क्लियर किए। और फिर जब अब पीछे मुड़ के मैं देखता हूँ तो लगता है कि अच्छा ही किया कि मैंने ये ज्वाइन कर लिया, क्योंकि वहाँ हर चीज़ मेरे को कहते हैं ना अंडर अ सिंगल अम्ब्रेला मिल गई थी।
हाँ।
उन्होंने मेरे रेज्यूम में हेल्प किया, प्लेसमेंट्स में हेल्प किया, तो it was all together a complete package.
हाँ। Got it. आपको प्लेसमेंट भी यहीं से मिली है, राइट?
जी बिल्कुल Fraz,
ऑलराइट। तो आपने कई सारी कंपनीज में अप्लाई किया होगा, राइट? रिज्यूमे बनाया होगा इसके लिए। सो, uh, क्या आपको rejections फेस करने पड़े बिकॉज ऑफ दैट गैप, जो पाँच साल का लगभग आपका गैप है?
बहुत बहुत सारे rejections फेस करने पड़े। कम से कम रेज्यूमे मेरा गया था दस से ग्यारह जगह गया था, बट क्योंकि Career Gap और नॉन आईटी बैकग्राउंड की वजह से रिवर्ट बैक नहीं होता था। लाइक आपका रेज्यूमे पहुंच तो रहा है कंपनी में, लेकिन कंपनी उसको रिजेक्ट कर दे रही है, वो आपको कॉल बैक ही नहीं कर रही है।
हम्म।
तो आप ये समझिए ग्यारह से बारह में से मेरे को पाँच कॉल आए हैं।
अच्छा।
उन पाँच में से भी चारों ने तो लिटरली बोल दिया था कि भाई तुम्हारी एक्सपेक्टेशन अलग है, तुम्हारा ये अलग है, वो अलग है, एंड मैं पूरी तरह से डिमोरलाइज हो गया, तो मैंने एक तरह से गिव अप ही कर दिया था।
अच्छा, ड्यूरिंग इंटरव्यूज।
बिल्कुल।
तो क्या मतलब कैसे आप टैकल करते हो इस वाले क्वेश्चन को, अगर आपसे कोई पूछता है कि भाई ये गैप किस लिए है, ये वाला गैप?
हाँ, तो ये मैंने ना अपने आखिरी इंटरव्यू में जो कि मैं क्रैक करके अभी आया हूँ, उसमें मैंने एक चीज़ जब मैंने ऑब्जर्व किया पीछे मुड़ के कि मेरे फेलियर्स हो कहाँ रहे हैं, और ये हमें जो भी लोग देख रहे हैं वो ये बात नोट कर ले कि देखो आपको हार नहीं माननी है, फेलियर सबके लाइफ में आते हैं, आपको एक बार एनालाइज करना है कि फेलियर हो क्यों रहे हैं, गलती आप ढूंढोगे नहीं तो आपको बताएगा कौन, ठीक है।
हाँ। हम्म। हाँ।
तो मैंने जब पीछे मुड़ के देखा तो मेरे को ये लगा कि शायद मेरे रेज्यूमे में कुछ खराबी है, तो मैंने रेज्यूमे में थोड़ा टचअप किया और वहाँ मेरे को एक चीज़ अंडरस्टैंड हुई कि आप वो स्किल मत डालिए जो आप कमज़ोर हैं। अगर आप अपनी कमज़ोरी सबसे पहले दिखा देंगे तो भाई हम आपको क्यों लेंगे।
हम्म हम्म, सही बात है।
आप फौज में आप जाते हैं, अगर आप बॉडी से अच्छे नहीं है तो आपको मेडिकली अनफिट करके निकाल दिया जाएगा।
हाँ।
तो वही चीज़ आईटी वर्ल्ड में भी, अगर आप अपनी कमज़ोरी दिखाएंगे तो एक कंपनी आप पे अपना इन्वेस्टमेंट क्यों करेगी।
करेक्ट।
तो फिर वही चीज़ मैंने चेंज की। मैंने, मेरी गलती क्या हुई, मैंने पाइथन सबसे ऊपर डाल रखा था और आता मेरे को ज़्यादा कुछ था नहीं पाइथन में, और अगर वो पूछ ही देते तो बस ये तो बस ऐसे ही है, ऐसे सोच के उन्होंने मेरे को चार बार निकाल दिया।
अच्छा।
उसके बाद मैंने क्या किया, मैंने पावर बीआई को टॉप पे डाला क्योंकि वो मेरी टॉप स्किल थी, और उससे जुड़ती हुई स्किल्स मैंने ऑर्डर वाइज नीचे नीचे ऐसे करके डाली।
हम्म।
Python was my last skill, और मैंने प्रोजेक्ट चेंज कर दिया। प्रोजेक्ट हमेशा व्यूअर्स एक चीज़ याद रखिए, आपका प्रोजेक्ट आपकी पहली स्किल से मैच करना चाहिए। आपकी जो भी टॉप की एक दो स्किल्स है उनके बेसिस पे आपका प्रोजेक्ट होना चाहिए। ये एक कंप्लीट पैकेज बन जाता है आपके रेज्यूमे पे, क्योंकि रेज्यूमे आपसे पहले पहुंचता है इंटरव्यूअर के पास, और उससे ही पता चल जाता है इंटरव्यूअर को कि हमें इस बंदे का इंटरव्यू लेना है कि नहीं, इसको सेलेक्ट करना है कि नहीं।
हाँ।
तो ये चीज़ सबसे इंपॉर्टेंट है, यही एडवाइस मैं दूंगा कि भाई अपने रेज्यूमे को ढंग से बनाओ, ढंग से याद करो, और बस उसके बाद फिर सब हो जाएगा अच्छे से।
हाँ, that single piece of paper that actually speaks for you कि भाई तुम्हारे जाने से पहले तुम्हारे बारे में सब कुछ पता है इंटरव्यूअर को कि क्या पूछना है इस बंदे से, क्या एक्सपेक्ट करना है। बाकी जो आपने प्रोजेक्ट की बात करी कि आपने प्रोजेक्ट्स मेंशन किए हुए थे, तो कौन से कौन से प्रोजेक्ट्स आप बना सकते हैं?
देखिए प्रोजेक्ट्स में तो ऐसा था कि जैसे आ, बहुत सारे जहाँ पे मैंने कोर्स किया था ओडिन में, उन्होंने भी बनवाए थे, और उसके अलावा मैंने खुद से भी बनाए थे बहुत सारे प्रोजेक्ट।
अच्छा।
लेकिन बात ये आ जाती है कि आप उन प्रोजेक्ट्स में से डाल कौन से प्रोजेक्ट रहे हो, क्योंकि आप एक ही पेज का आपका रेज्यूमे है, आप उसमें सारी चीज़ें नहीं भर सकते।
हम्म।
तो आप अपनी बेस्ट चीज़ें डालो रेज्यूमे में, ये मेरी एडवाइस रहेगी। तो मैंने पावर बीआई के दो तीन प्रोजेक्ट किए थे, पाइथन के दो एक किया होगा और मशीन लर्निंग पे एक किया होगा, बट द डिफरेंस वाज कि मेरे को उन पे उतना कॉन्फिडेंस नहीं था। तो आप वो प्रोजेक्ट डालिए जिसको अगर इंटरव्यूअर आपसे पूछ दे कि ठीक है मेरे को एक्सप्लेन करिए कैसे किया, ऐसा क्यों किया, वैसा क्यों नहीं किया, तो आप हर तरह से तैयार रहें। तो वो प्रोजेक्ट डालिए। वो मैंने अपना पावर बीआई का एक प्रोजेक्ट डाला था जो कि मैंने खुद से किया था, खुद से डेटा सेट लिया, उसको क्लीन किया, हर हर वो चीज़ की जो मेरे को सिखाई गई थी, और अच्छे से प्रॉपर एक बना के मैंने प्रेजेंटेशन डाल दिया उसमें, और एक लिंक भी डाल दिया ताकि अगर वो डायरेक्ट मेरे से ना पूछे तो वो लिंक पे जाके खुद वेरीफाई भी कर ले।
हम्म।
तो इससे एक फ़ायदा ये हुआ कि मेरी जेन्युइननेस भी दिख के सामने आई कि ठीक है ये लड़का छुपा नहीं रहा है, इस, मतलब इसको अपने प्रोजेक्ट पे इतना कॉन्फिडेंस है कि इसने हमको लिंक भी दिया है वेरीफाई करने के लिए।
ओके।
तो ये एक और मेरे फेवर में ये बात गई थी। तो यही चीज़ याद रखिए व्यूअर्स कि आपको भी करनी है।
सही बात है, सही बात है।
सो, ठीक है, काफ़ी इंटरेस्टिंग जर्नी है, मतलब मेरे को सुन के बहुत ज़्यादा मज़ा आ रहा है। यहाँ पर मुझे एक और इंपॉर्टेंट चीज़ पूछनी है कि आपने काफ़ी सारे इंटरव्यूज़ दिए हैं, राइट? आपने बताया कि पाँच, चार पाँच कंपनीज से आपका इंटरव्यू कॉल आ गया था, तो उसमें आपने अपीयर किया। तो किस किस तरीके के क्वेश्चंस पूछे जाते हैं इंटरव्यूज़ में?
राउंड अप क्वेश्चन होता है कि ठीक है अपने बारे में बताइए, क्या टेक्निकल स्किल्स आपने एक्वायर की और कौन से स्किल्स पे आपने क्या क्या किया है। ये सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये पहले चार इंटरव्यू में मैंने यही गलती की थी। मैं इंटरव्यू तो अपना दे दे रहा था, लेकिन जब स्किल्स की बारी आ रही थी तो मैं वही पाइथन, मशीन लर्निंग ये चीज़ें बोल रहा था, जो कि मेरी स्ट्रॉन्ग स्किल्स नहीं थी। तो इसके बेसिस पे उन्होंने क्वेश्चंस मेरे से पूछना शुरू किया। उन्होंने पाइथन के ओरल क्वेश्चन पूछे, वो तो मैंने आंसर कर दिया। जब बारी आई स्क्रीन शेयर करके कोडिंग करने की, तो वहाँ मैं मार खा गया, क्योंकि वो ऑब्वियसली मेरी स्ट्रॉन्ग पॉइंट नहीं था।
हाँ।
तो उसकी वजह से मेरे को rejections फेस करना पड़ा। लेकिन फिर लास्ट इंटरव्यू में जब मैंने पावर बीआई डाला और आंसर में जब मैंने सबसे पहले पावर बीआई पूछा, तो आप यकीन कीजिए कम से कम दो तिहाई टाइम मेरा पावर बीआई के बेसिस पे ही गया इंटरव्यू में।
अच्छा।
मैंने क्या किया, आ, आप ये कह सकते हैं चालाकी से इंटरव्यू अपनी तरफ मैंने खींच लिया अपने हिसाब से चलाने के लिए। तो उन्होंने पूरा पावर बीआई पे क्वेश्चन पूछा। अब कोई आपकी स्ट्रेंथ पे क्वेश्चन करेगा तो आप तो ऑब्वियसली आंसर कर ही दोगे ना।
यस।
तो वही चीज़ मैंने किया। उन्होंने पूरा पावर बीआई पे पूछा, मैंने अच्छे से बताया। उन्होंने डीप में जाके पूछा ये क्यों किया, ऐसा क्यों नहीं किया, ऐसा भी तो किया जा सकता था। तो मैंने उनको काउंटर आंसर्स भी दिया हर चीज़ के, तो इसकी वजह से वो इंप्रेस हो गए।
बढ़िया बढ़िया। अच्छा, कितने लोगों ने आपसे Career Gap के बारे में पूछा था इंटरव्यूज़ में?
ये सभी ने पूछा है Fraz, ये सभी ने पूछा है, क्योंकि ये एक ऐसा क्वेश्चन होता है, इसका आंसर डिसाइड करता है कि आप कंपनी में जाने लायक हैं कि नहीं।
सबने पूछा है?
ये डिसाइड करता है कि आप कितने ऑनेस्ट हैं, ये आपकी कैरेक्टर बताता है, आपकी पर्सनैलिटी बताता है। क्योंकि मैं यहाँ एक चीज़ कहना चाहूँगा लोगों को कि देखिए आपकी कितनी भी अच्छी स्किल्स हो, आप कम से कम मतलब आप ये समझ लीजिए आप बाकी लोगों से बहुत अलग हैं स्किल्स के मामले में, तो वो आपको जॉब तो दिला देगा, लेकिन आप उस जॉब में कितने दिनों तक सर्वाइव कर सकते हैं, ये आपका कैरेक्टर, आपकी ईमानदारी डिसाइड करती है। तो वो ये क्वेश्चन दिखाता है कि आप इस क्वेश्चन को कैसे आंसर करते हैं।
Yes.
तो इस क्वेश्चन को मैंने बड़ी ईमानदारी से आंसर किया अपने फाइनल इंटरव्यू में, जिसकी वजह से सिलेक्शन हुआ मेरा।
Got it, got it. अच्छा, थोड़ा सा बताएंगे हमें कि किस तरीके से आप क्या क्या बता सकते हैं इसमें, क्योंकि बहुत सारे लोग हैं जिनका Career Gap हो जाता है। इनफैक्ट कॉलेज से निकलने के बाद ना बच्चों के पास एक प्रेशर होता है कि अभी हमें जॉब चाहिए, जॉब नहीं मिली तो Career Gap आ जाएगा, Career Gap आ गया तो हम कहीं सेलेक्ट नहीं होंगे। तो उसका हमें थोड़ा सा बता सकते हैं कि कैसे टैकल किया जाए इस चीज़ को?
बिल्कुल बिल्कुल। देखिए इसमें ना सबसे पहली चीज़ आपको दिमाग में ये रखनी कि आप ईमानदारी से इस क्वेश्चन का आंसर कर रहे हैं।
हम्म।
अब वो ईमानदारी आपके एनवायरनमेंट में, आपकी सिचुएशंस पे हो सकती है। अब जैसे मेरी सिचुएशन क्या थी, मैंने आपको बताया कि टीचर्स उतने अच्छे नहीं थे, मेरे को अच्छे मार्क्स नहीं आ पाए, जिसकी वजह से मेरे को थोड़ा एक एवरेज कॉलेज में एडमिशन मिला।
हाँ।
बट वहाँ पे मैंने अपनी कमियाँ पूरी की और मैं उसके बेसिस पे आगे नहीं गया, सेल्फिश बन के मैं आगे नहीं पहुंचा। मैंने कहा ठीक है, अब जो गलतियां मेरे साथ हुई, जो कमियां मेरी वजह से मेरे, मेरे को मिली टीचर्स की वजह से, वो मैं बाकी स्टूडेंट्स को पास ऑन ना करूं, उनको हेल्प करूं। तो इसको मैंने इस तरह से मैंने कहा, मैंने कहा सर आप जिसको Career Gap कह रहे हैं सर, उसको मैं सर्विस टू the society कहता हूँ, क्योंकि सर मैं उन स्टूडेंट्स के लिए मैंने ट्यूशन्स पढ़ाई जो कि आगे चल के हमारे इंडिया का ही ग्रोथ में भागीदारी बनेंगे।
हम्म। बिल्कुल।
अगर मैं उनको सही से नॉलेज नहीं दे पाया तो सर वो उनको अच्छा कॉलेज नहीं मिलेगा, अच्छा कॉलेज नहीं मिलेगा सर, अच्छी एजुकेशन नहीं मिलेगी, तो they end up becoming road side Romeo sir, और उसकी वजह से इंडिया में ये सिचुएशंस अराइज हो रही हैं। तो इस पे इंटरव्यूअर थोड़ा मुस्कुराया, तो उसने थोड़ा और शूटअप क्वेश्चन किए, ठीक है, राइडर क्वेश्चन। उसने पूछा कि ठीक है तो आप कैसे कह सकते हैं कि आपने हेल्प की? तब मैंने उसको डिटेल में आंसर बताया। मैंने कहा सर ऐसा ऐसा था, हमारा स्कूल थोड़ा छोटा स्कूल था, टीचर्स वहाँ आना पसंद नहीं करते थे, हाँ। वो सिटी के माहौल में रहना चाहते थे, और जो भी लोकल टीचर्स थे तमिल में पढ़ाते थे, उन्होंने पढ़ाई है, तो उसकी वजह से चीज़ें हमको समझ में नहीं आती थी। और अगर आपने इलेवन ट्वेल्थ स्ट्रॉन्ग नहीं किया तो आपको आगे हमेशा आपको डिफिकल्टी फेस करनी पड़ती थी। बट लकीली भगवान दया से मेरे को वो नॉलेज कॉलेज में मिल गया, और वो चीज़ मैंने एज ए ट्यूशन के बहाने मैंने लोगों तक पहुंचाई, स्टूडेंट्स को पहुंचाई, जिसकी वजह से उन्होंने कॉम्पिटेटिव एग्जाम्स क्लियर किए, जो कि ट्वेल्थ क्लास में लोग करने के सपने सोचते हैं। उन्होंने एनडीए क्लियर किए, उन्होंने नीट के एग्जाम क्लियर किए, जिसकी वजह से आज काफ़ी लोग फौज में हैं, मेरे काफ़ी स्टूडेंट्स फौज में हैं, काफ़ी स्टूडेंट्स अच्छे अच्छे डॉक्टर बन गए हैं।
अरे वाह,
तो सर इनडायरेक्टली मैंने सोसाइटी की हेल्प की है सर, तो इसीलिए मैं इसको गैप नहीं मानूंगा। तो जब ये मैंने कहा तो इंटरव्यूअर पूरी तरह से सेटिस्फाई हो गया कि ठीक है, यही क्वालिटी तो हमें इंडस्ट्री में भी चाहिए, तो will hire this person.
बहुत बढ़िया यार, बहुत बढ़िया, बहुत ही इंप्रेसिव आंसर, और हर कोई इस आंसर को सुन के इंप्रेस हो जाएगा कि आपने एक्चुअली वो जो अपना आपका जो गैप है आपने उसको बोला कि this is service to the nation, right? And companies को भी ऐसे लोग चाहिए जो कि जो कि ऑनेस्ट हैं, जो कि सर्व करना चाहते हैं, right? So yes, very interesting. अभी एक लास्ट क्वेश्चन मैं आपसे ये पूछूंगा कि मेरे ना बहुत सारे दोस्त हैं जो कि S S C C G L दे रहे हैं बार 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 बार, है ना, वो एफ कैट का एग्जाम होता है वो बार बार दे रहे हैं, उनको पता नहीं है कि रुकना कब है यार। सो, आप क्या कहना चाहेंगे उनके लिए, बिकॉज आपने भी काफ़ी टाइम तक गवर्नमेंट एग्जाम्स दिए हैं, आप at a certain point you also stopped, so आप उनको क्या बोलना चाहेंगे?
देखिए मेरा एक ऑनेस्ट सा रिप्लाई यही रहेगा कि आपका अगर फाइनेंशियल बैकग्राउंड बहुत स्ट्रांग है तो आप ये रिस्क लीजिए, नहीं तो आप 26, 27 को मैक्सिमम एक सैचुरेशन पॉइंट बना के उसके बाद आप ट्राई मत कीजिए। क्योंकि देखिए इंडिया में एक एज लिमिट भी मानी जाती है। अगर आप 28, 29 क्रॉस करके आप इंडस्ट्री में आएंगे, आपके लिए बहुत डिफिकल्ट हो जाएगा इंडस्ट्री में आना। आप ऐसा समझिए अगर किस्मत आपके साथ नहीं है तो फिर आप ज़िंदगी भर आप कुछ नहीं कर पाएंगे, आप लिटरली अपने माँ बाप के पैसे पे ही रहेंगे, जो कि आपके लिए खुद एक शर्मिंदगी की बात होगी।
करेक्ट,
तो आप अपना लास्ट गवर्नमेंट अटेम्प्ट 27 ईयर्स तक दीजिए, उसको मैं थ्रेशोल्ड मानता हूँ, और बस फिर आप वहाँ से तैयारी शुरू कर दीजिए, आपका जो भी प्लान भी है। And let me tell you कि प्लान भी आपका हमेशा Data Science में आने का ही नहीं, उसके अलावा भी बहुत फील्ड है। अगर आप Data Science से प्यार नहीं करते हैं तो आप यहाँ ज़्यादा दिन तक खुश नहीं रह पाएंगे। आपको सैलरी तो बहुत अच्छी मिलेगी, लेकिन आप यहाँ रह ही नहीं पाएंगे तो फिर क्या ही फ़ायदा है आपको।
हाँ,
इसके अलावा भी there are many fields, digital marketing है, अगर आपको कोडिंग नहीं पसंद लोगों से लेकिन बात करना पसंद है तो आप डिजिटल मार्केटिंग की तरफ जा सकते हैं, ठीक है। आपको कोडिंग करना पसंद है, आप सॉफ्टवेयर डेवलपर की तरफ जा सकते हैं, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें इसको आप अपने दिमाग में रख के और फिर आप गवर्नमेंट की तैयारी कीजिए, ताकि आपको प्रेशर ना आए कि हाँ अगर मेरा गवर्नमेंट नहीं हुआ तो मेरा प्लान भी तैयार है। बिना प्लान बी के साथ अगर आप जाएंगे तो आप बहुत बड़ा जोखिम ले रहे हैं अपने साथ। और इंडिया के आप सिचुएशन अभी देख लीजिए, अगले साल चुनाव है, तो आपका आप अभी करंटली जो लोग तैयारी कर रहे हैं मैं उनको तो यही बोलूँगा कि अगर आपका अगले साल अप्रैल तक क्लियर हो गया तो तो ठीक है, उसके बाद आप भूल जाइए, क्योंकि इलेक्शन होते ही इंडिया में वैकेंसीज आनी बंद ही हो जाती हैं।
तो आप आईटी की तरफ अभी से रुझान बना लीजिए अपना, अगर आपको आना है, क्योंकि ये आपके लिए सेफ साइड भी होगा और आपके पेरेंट्स के लिए भी काफ़ी रिलीफ की बात होगी।
यस और सही बताऊँ तो जो हमारे ऑफिसर्स हमारे एसएसबी में होते हैं ना, वो भी पूछते हैं कि आपका बैकअप प्लान क्या है, and they are also impressed if you have a backup plan. जिसका बैकअप प्लान नहीं होता ना, वो समझते हैं कि भाई ये तो पूरा पूरा इसी पे निर्भर है। तो दे अप्रिशिएट that कि आपके पास एक प्लान बी है, and you should have, you should definitely have a plan B, even if you are preparing for UPSC, even if you are doing a startup, you should always have a plan B कि भाई ये नहीं चला तो आपको किस पे फॉल बैक करना है, राइट? सो जाते जाते कोई एडवाइस हमारे स्टूडेंट्स के लिए जो भी यहाँ पर थोड़ा परेशानियों से जूझ रहे हैं, उनके लिए कोई एडवाइस आपकी तरफ से?
जी बिल्कुल Fraz, पहली एडवाइस तो स्टूडेंट्स में यही बोलूँगा कि देखिए आप घबराइए मत, आपका ईयर गैप हो गया हो गया, अब आप उसके लिए कुछ नहीं कर सकते। कहते हैं ना एक बार लकीर पिट गई फिर आप उसको पीटते रहिए, कुछ नहीं होगा। तो इसीलिए आप आगे के बारे में सोचिए, आप नेक्स्ट क्या कर सकते हैं। आप अपनी कमियों के बारे में मत सोचिए, आपकी जो प्रॉपर स्ट्रेंथ है आप उन पर वर्क कीजिए। It can be anything, ठीक है। आप अलग अलग बैकग्राउंड से हो सकते हैं, आप कुछ भी हो सकते हैं, बस आप दिमाग को थोड़ा शांत रखिए, आगे के बारे में सोचिए, लोगों से बात कीजिए, लोगों से राय लीजिए, आपको रास्ते दिखेंगे, आप हेल्प मांगिए तो सही। और दूसरी एडवाइस मेरी यही रहेगी, एक बार आपको रास्ता दिख गया फिर आप पलट के पीछे मत देखिए, बार बार पीछे मत देखिए, ये मत सोचिए कि नहीं हुआ तो, नहीं हुआ तो। देखिए आपके हाथ में सिर्फ काम करना है, आगे क्या होगा क्या नहीं ये आपको खुद नहीं पता है। मेरे को खुद नहीं पता था, कंपनी मेरे को जब नहीं ले रही थी तो मैं खुद डर गया था कि क्या होगा, लेकिन मैं चलता रहा। मैंने कहा ठीक है भाई, मेरे हाथ में प्रैक्टिस करना है, मैं रोज़ के दो घंटे दूंगा, मैंने दिया। तो अल्टीमेटली ऊपर वाला देख रहा है, आपकी किस्मत आपको देख रही है कि हाँ भाई इसने मेहनत की है, इसको अब रिवॉर्ड देने का टाइम आ गया है। तो बस आपका टाइम हो सकता है थोड़ा पहले आए, तो हो सकता है थोड़ा लेट आए, लेकिन आएगा ज़रूर। ये भरोसा रखिए, अपने आप को बोलिए, तभी आप आगे बढ़ सकते हैं। और तीसरी चीज़, अपने गैप्स के बारे में और अपने आ, कहते हैं ना, आप कुछ भी अलग फील्ड से या कुछ भी, आपको शर्माने की ज़रूरत नहीं है, आपको अपने आप को हीन भावना से देखने की ज़रूरत नहीं है, ठीक है। आप खुद अपने आप में स्पेशल हैं। जब आप ऐसी फीलिंग लाएंगे ना तो आप कॉन्फिडेंटली इंटरव्यूअर के सामने बैठ के चीज़ें कह सकते हैं। अगर आप उससे आंख चुरा के कहेंगे तो फिर वो आपको क्यों लेगा? आपको वहाँ एज ए इंडस्ट्री वो आपको भी रिप्रेजेंट करना है, आप कल को उसके एम्प्लॉय बनेंगे, आप उसी इंडस्ट्री को रिप्रेजेंट करेंगे कहीं और।
सही बात है,
तो ये तीन एडवाइस मेरी रहेंगी। और इसके साथ साथ पेरेंट्स तो आप पे प्रेशर डालेंगे ही, सोसाइटी तो आप पे प्रेशर डालेगी ही, बट वो काम है ना सोसाइटी का। अब आप लोगों से उनके काम छीन लेंगे तो फिर अच्छी बात नहीं है ना। आप उनको उनका काम करने दीजिए, आप अपना काम कीजिए।
डेफिनेटली यार। तो मतलब यही है कि बस लगे रहो, अपना जो काम है वो करते रहो और बाकी आपको फल मिल जाएगा, आज नहीं तो कल डेफिनेटली मिल जाएगा। यही मेरा मानना था जब मैं भी तैयारी कर रहा था तो, तो स्टार्टिंग में मैं भी बहुत कंपनीज में रिजेक्ट हुआ था कि यार ऑनलाइन राउंड दे रहा हूँ, किसी का क्लियर नहीं हो रहा है, लेकिन वही अपने हाथ में काम करना, तो हम तो काम करते रहेंगे, बाकी यार रिजल्ट्स आ जाएंगे एक ना एक दिन। तो Aman, बहुत ही मज़ा आया आपसे बात करके, बहुत कुछ जानने को मिला, एंड I hope जो भी हमारी पॉडकास्ट देख रहे हैं उनको नॉलेज मिली होगी। बाकी Aman का जो लिंक्डइन का प्रोफाइल है उसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है, आप लोग जाकर के Aman से कनेक्ट कर सकते हैं। और thanks a lot for watching the podcast and thanks a lot Aman for sharing this with us. आपसे फिर कभी मिलते हैं दूसरी पॉडकास्ट में, तब तक के लिए bye bye.
Thank you Fraz.
Thanks a lot for watching the complete podcast and I hope आप लोग को पॉडकास्ट में मज़ा आया होगा, कुछ सीखने को मिला होगा। जाते जाते वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना और अपनी सजेशंस, अपनी कोई भी क्वेरीज हैं वो आप मुझसे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं। ठीक है, बाय बाय।